नमस्कार, मैं प्रज्ञा धड़धड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। Kerala उच्च न्यायालय ने विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र में तकनीकी पदों के लिए कर्मचारियों की भर्ती परीक्षा में एक अभ्यर्थी के स्थान पर परीक्षा देने के आरोप में गिरफ्तार व्यक्ति को जमानत देने से इनकार कर दिया। अदालत ने कहा कि सरकारी नौकरी हासिल करने के लिए धोखाधड़ी के तरीकों को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। न्यायमूर्ति मोहम्मद नियाज सीपी ने कहा कि प्रतियोगी परीक्षा में धोखाधड़ी के तरीके अपनाने वालों से सख्ती से निपटा जाना चाहिए। भारत में फिलिस्तीन के राजदूत अबू अलहेजा ने कहा है कि भारत इजरायल और फिलिस्तीन दोनों का मित्र देश है और गाजा पट्टी में मौजूदा संकट का हल करने के लिए उसे जरूर हस्तक्षेप करना चाहिए। फिलिस्तीनी आतंकी संगठन हमास और इजरायल के बीच जारी जंग के बीच अबू अलहेजा का यह बयान इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि भारत ने हमास द्वारा इजरायल पर किए गए हमले को आतंकी हमला बताया है और इसकी कड़ी निंदा की है। खालिस्तानी आतंकवादी और सिख फॉर जस्टिस के प्रमुख गुरपतवंत सिंह पन्नू ने भारत को फिर धमकी दी है। भारत सरकार और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान को धमकाते हुए पन्नू ने कहा कि वह भारत और उसी तरह हमला करेगा जैसे हमास ने इजरायल पर किया है। इंडियन गवर्नमेंट और सीएम मान को पन्नू ने इजरायल में हमास के हमले से सीख लेने को कहा। खालिस्तानी आतंकी ने एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर करके धमकी दी है। Khalistan के मसले पर भारत और कनाडा के बीच तनाव चल रहा है। इसी बीच खालिस्तानी संगठन सिख्स फॉर जस्टिस ने कनाडा समेत जी सात के देशों में कील इंडिया रैली करने का ऐलान किया है। यह रैलियां खालिस्तानी संगठन ने इक्कीस अक्टूबर को आयोजित करने का फैसला लिया है। भारतीय दूतावासों के बाहर ये रैलियां होंगी, जिनमें भारत के खिलाफ एजेंडा चलाने वाला संगठन इन देशों से मांग करेगा कि भारतीय खुफिया नेटवर्क को अपने यहाँ खत्म करे। इजरायल हमास के बीच चल रहे युद्ध से गुरुग्राम के उद्योगों पर असर पड़ रहा है। यहाँ से गारमेंट, फूड और हस्तशिल्प उद्योगों से माल की सप्लाई होती है। उड़ानें रद्द होने से उद्यमियों को करोड़ों का माल भेजने की चिंता बढ़ गई है। इजरायल में युद्ध अगर ऐसे ही चलता रहा तो जिले के उद्योगों का काफी नुकसान उठाना पड़ेगा। इससे कई नए ऑर्डर भी रुक जाएंगे। युद्ध लंबा चला तो इन सेक्टर में काम करने वाले हजारों लोगों के रोजगार पर भी संकट आएगा। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का ट्रांस हरियाणा एक्सप्रेसवे से जोड़ने के लिए छियासी किलोमीटर लंबा Greenfield Expressway का निर्माण किया जाएगा। एक्सप्रेसवे का निर्माण हरियाणा के नारनौल से राजस्थान के अलवर तक किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट पर चौदह सौ करोड़ रुपए की लागत आएगी। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने इसके लिए टेंडर प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके दो साल में तैयार होने की उम्मीद है। न्यूज क्लिक के संस्थापक प्रबीर पुरकायस्थ और इसके एचआर प्रमुख अमित चक्रवर्ती को दिल्ली पुलिस के विशेष सेल द्वारा दर्ज एक मामले में गैर कानूनी गतिविधि अधिनियम के तहत आरोपों का सामना करना पड़ा है। इस पर कानूनी विशेषज्ञों का कहना है कि आतंकवाद विरोधी कानून का उपयोग पूरी तरह असंगत है और आतंकवाद का मामला बनाने के लिए कोई सबूत नहीं है। अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण पर लगभग नौ हज़ार करोड़ रुपए खर्च करने के बाद मंदिर ट्रस्ट, जिसके खजाने में तीन हज़ार करोड़ रुपए पड़े हैं, ने विदेशी दान प्राप्त करने की अनुमति देने वाले लाइसेंस के लिए आवेदन किया है। The print की रिपोर्ट के अनुसार मंदिर के निर्माण और प्रबंधन के लिए स्थापित ट्रस्ट श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ने विदेशी योगदान विनियमन अधिनियम के तहत पंजीकरण के लिए एक आवेदन प्रस्तुत किया है। यह अधिनियम भारतीय संस्थाओं और उनकी सहायक कंपनियों को मिलने विदेशी योगदान को विनियमित करता है।
राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने सोमवार को भारतीय जनता पार्टी पर कटाक्ष करते हुए कहा कि इजरायल फिलिस्तीन युद्ध में भाजपा के नेताओं ने इजरायल का समर्थन करने में तेजी दिखाई है, लेकिन वे मणिपुर के मुद्दे को लेकर चुप्पी साधे हुए हैं। एनसीपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता क्लाइड क्रास्टो ने सोशल साइट एक्स पर कहा, दुनिया में कहीं भी निर्दोष लोगों की हत्या स्वीकार्य नहीं और यह निंदनीय है। इजरायल और फिलिस्तीन के बीच युद्ध में कई निर्दोष लोग अपनी जान गंवा रहे हैं। भाजपा और उसके नेताओं ने तुरंत बयान दिए। जम्मू कश्मीर में हिंसा की घटनाओं में भारी गिरावट आई है, लेकिन पिछले चार वर्षों में हथियार, गोला बारूद, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस और डेटोनेटर की सबसे ज्यादा बरामदगी ने सुरक्षा बलों की चिंता बढ़ा दी है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक गृह मंत्रालय की 2022-23 की वार्षिक रिपोर्ट में कहा गया है कि जम्मू कश्मीर में चल रहा आतंकवाद अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ साथ नियंत्रण रेखा के पार से आतंकवादियों की घुसपैठ से जुड़ा हुआ है। सर्वोच्च न्यायालय ने मंगलवार को राष्ट्रीय राजधानी और आसपास के क्षेत्र में वायु प्रदूषण को रोकने के लिए वायु प्रदूषण प्रबंधन आयोग से जारी रिपोर्ट तलब की। जस्टिस एस के कौल और सुधांशु धूलिया ने दिग्गज कलाकार अपराजिता सिंह की उस डायलॉग पर ध्यान दिया जिसमें समुद्र के मौसम के दौरान दिल्ली में वायु प्रदूषण और फासल स्ट्रगल के मुद्दे पर प्रकाश डाला गया था। एमिकस क्यूरी के रूप में सींग खनन नियंत्रण से संबंधित एक दाखिल खारिज में शीर्ष अदालत की सहायता की जाती है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड द्वारा मंगलवार को जारी आंकड़ों के अनुसार चालू वित्त वर्ष में 9 अक्टूबर तक भारत का प्रत्यक्ष कर संग्रह साल दर साल इक्कीस दशमलव आठ दो प्रतिशत बढ़कर नौ दशमलव पाँच सात लाख करोड़ रुपए हो गया। प्रत्यक्ष कर संग्रह रिफंड का शुद्ध दो हजार तेईस चौबीस के लिए प्रत्यक्ष करोड़ के कुल बजट अनुमान का बावन दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत था। प्रत्यक्ष कर संग्रह के अंतिम आंकड़ों से संकेत मिलता है कि सकल संग्रह ग्यारह दशमलव शून्य सात लाख करोड़ रुपए था, जो पिछले वर्ष की इसी अवधि के दौरान सकल संग्रह से सत्रह दशमलव नौ पाँच प्रतिशत अधिक था। भारतीय जनता पार्टी ने झारखंड में संवैधानिक मशीनरी को ध्वस्त बताते हुए राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने इसे लेकर मंगलवार को झारखंड के राज्यपाल को पत्र लिखा है। उन्होंने कहा है कि राज्य में मनी लॉन्ड्रिंग एवं भ्रष्टाचार की जांच कर रही एजेंसियां कार्रवाई के लिए वर्ष 2022 से लेकर अब तक राज्य सरकार को कोई पत्र लिख चुकी है, लेकिन राज्य सरकार और उसके अफसर इन एजेंसियों की अनुशंसाओं और पत्रों को नजरअंदाज कर रही है। दिल्ली की विवादित शराब नीति से जुड़े कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह 13 अक्टूबर तक प्रवर्तन निदेशालय की कस्टडी में ही रहेंगे। आप नेता की रिमांड बढ़ाते हुए अदालत ने गौर किया कि हालिया छापेमारी में जांच एजेंसी को आरोपी के खिलाफ कुछ ऐसी चीजें मिली हैं जिनके संबंध में उससे हिरासत में गहनता से पूछताछ की जरूरत है। ईडी के दावों के मुताबिक उसे लगभग 200 जीबी का ताजा डिजिटल एविडेंस मिला है, जिसका आकलन आरोपी की मौजूदगी में करना होगा। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम ने बुधवार को छह राज्यों यूपी, एमपी, राजस्थान, दिल्ली, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में छापेमारी की। ये सर्च ऑपरेशन पीएफआई के बारह ठिकानों पर चल रहा है। पीएफआई को पिछले साल आतंकी गतिविधियों में शामिल होने के चलते बैन कर दिया गया था। खबरों के मुताबिक राजस्थान के टोंक गोटा गंगापुर में एनआईए की टीम ने देर रात दबिश दी है, कई संदिग्धों को पकड़ा है। एक देश एक चुनाव पर लॉ कमीशन ने अपनी रिपोर्ट लगभग तैयार कर ली है। कमीशन पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाली हाई लेवल कमेटी से चर्चा कर इसे केंद्रीय कानून मंत्रालय को सौंपेगा। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि परिसीमन के बाद दो हज़ार उनतीस में एक देश एक चुनाव संभव है। लॉ कमीशन दो हज़ार छब्बीस में परिसीमन की प्रक्रिया पूरी करने के बाद इस रास्ते पर बढ़ने का सुझाव देने की तैयारी में है। इससे विधानसभा और लोकसभा सीटों की संख्या का सही पता चल जाएगा। साथ ही निर्वाचन आयोग के लिए एक साथ चुनाव कराने के लिए जरूरी संसाधन भी फैसले लिए जा सकेंगे। सदी के महानायक कहे जाने वाले अमिताभ बच्चन उम्र के उस दौर में हैं जब लोग रिटायरमेंट लेकर आराम करना पसंद करते हैं, मगर बिग बी बढ़ती उम्र में भी पूरे जोश और जिंदादिली के साथ काम करते हैं। अमिताभ बच्चन ने सिर्फ फिल्म लाइन में एक्टिव है, बल्कि फैंस के साथ भी उसी गर्मजोशी से मिलते हैं। आज बिग बी अपना इक्यासीवां जन्मदिन मना रहे हैं। बता दें कि अपने बर्थडे के मौके पर अमिताभ बच्चन आधी रात को जलसा के बाहर आकर अपने फैंस से मिले। प्रतिबंधित संगठन पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से जुड़े लोगों के खिलाफ राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने बुधवार को छापेमारी की। एजेंसी ने पीएफआई के ऊपर यह कार्रवाई देश भर में उसके ठिकानों पर की है। छापेमारी दिल्ली, एनसीआर, महाराष्ट्र, यूपी, राजस्थान, तमिलनाडु आदि स्थानों पर चल रही है। बता दें कि पीएफआई को पिछले साल आतंकवाद विरोधी गैरकानूनी गतिविधियां अधिनियम के तहत बैन कर दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने पिछले तीन महीने में दूसरी बार 2023-24 के लिए भारत के जीडीपी ग्रोथ रेट के अनुमान को बढ़ाया है। 10 अक्टूबर को जारी हुए वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के मुताबिक भारत की जीडीपी ग्रोथ मौजूदा वित्त वर्ष में छह दशमलव तीन फीसदी रह सकती है। एम आई आईएमएफ द्वारा जुलाई के अंत में किए गए पिछले अनुमान से करीब शून्य दशमलव दो प्रतिशत अधिक है। आईएमएफ ने अपने वार्षिक प्रकाशन वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में कहा, भारत में विकास दर 2023 और 2024 दोनों में छह दशमलव तीन प्रतिशत रहने का अनुमान है। यह अप्रैल जून के दौरान उम्मीद से अधिक खपत को दर्शाता है। राष्ट्रपति बनने के बाद यह उनका पहला कश्मीर दौरा है। यहां वह सेना के पंद्रहवीं कोर के मुख्यालय जाकर शहीदों को श्रद्धांजलि देंगी। इसके बाद वह कश्मीर विश्वविद्यालय में आयोजित में शामिल होंगे। उनके दौरे के दौरान आतंकी गतिविधियों को ध्यान में रखकर सुरक्षा का खास इंतजाम किया गया है। साथ ही श्रीनगर शहर को हाई अलर्ट पर कर दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को उत्तराखंड की यात्रा पर रहेंगे। वह यहां मंदिरों में पूजन अर्चना के साथ विभिन्न समुदायों से संवाद करेंगे। पहाड़ी राज्य के दौरे पर जा रहे पीएम नरेंद्र मोदी साढ़े चार हजार करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं की सौगात देंगे। पिथौरागढ़ के बाद प्रधानमंत्री दोपहर में अल्मोड़ा पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री दोपहर करीब बारह बजे अल्मोड़ा के जागेश्वर में जागेश्वर धाम में पूजा और दर्शन करेंगे। देश के सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों, राज्य विश्वविद्यालयों, डीम्ड विश्वविद्यालयों और निजी विश्वविद्यालयों के साथ साथ इन सभी से संबद्ध महाविद्यालयों को अब अपनी वेबसाइट पर कुछ मूलभूत जानकारियां प्रकाशित करनी अनिवार्य होंगी। इनमें संस्थान के बारे में और इसकी रैंकिंग से लेकर courses, fees, calendar, hostel, fellowship, scholarship announcement शामिल हैं। साथ ही इन संस्थानों को इन सूचनाओं को समय समय पर अपडेट भी करना होगा। भारतीय टीम के पूर्व स्टार प्लेयर धनराज पिल्लै ने भारतीय हॉकी टीम के मौजूदा कप्तान हरमनप्रीत सिंह की शांत स्वभाव की प्रशंसा करते हुए उनकी तुलना भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान एम एस धोनी से की थी, लेकिन हरमन इस तुलना को सही नहीं मानते। हरमनप्रीत ने कहा कि वह मैदान पर उतने शांत नहीं रह पाते जितने एम एस धोनी रहते थे। टीम इंडिया के इस बेहतरीन ड्रैग फ्लिकर ने कहा, मैदान पर मैं कभी शांत नहीं रहता, मैं मैदान पर धोनी से उलट आक्रामक हूँ, लेकिन मैं मैदान के बाहर जितना संभव हो शांत रहने की कोशिश करता हूँ।
सलमान खान की टाइगर फ्रेंचाइजी की थर्ड इंस्टॉलमेंट टाइगर तीन का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वहीं बॉलीवुड सुपरस्टार ने फैंस के एक्साइटमेंट को और बढ़ाते हुए अपनी इस मोस्ट अवेटेड फिल्म नया पोस्टर आज रिलीज कर दिया है। टाइगर तीन के धांसू पोस्टर में सलमान खान के इंटेंस लुक को देखने के बाद फैंस फिल्म के रिलीज होने का इंतजार नहीं कर पा रहे। भारत और श्रीलंका को जोड़ने वाली लंबी समय से प्रतीक्षित यात्री नौका सेवा मंगलवार से शुरू हो गई है। इसको लेकर काफी वक्त पहले दिनों देश में एक समझौता हुआ था। स्थानीय लोग बारह साल से उसका इंतजार कर रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, भारतीय उच्चायोग, जहाजरानी और विमानन मंत्रालय के समर्थन से ये फेरी सर्विस शुरू हुई है, जो दक्षिण भारत और श्रीलंका के उत्तरी भाग को जोड़ेगी। नौका मार्ग भारत के नागापट्टिनम से जाफना में कांकेसंथुराई बंदरगाह तक फैला होगा। आम आदमी पार्टी के सांसद राघव चड्ढा ने मंगलवार को राज्यसभा में अनिश्चितकालीन निलंबन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। राघव चड्ढा को मानसून सत्र के दौरान विशेषाधिकार के उल्लंघन के लिए ग्यारह अगस्त को उच्च सदन से निलंबित कर दिया गया था। सांसद पर आरोप था कि उन्होंने प्रवर समिति में अपना नाम शामिल करने से पहले पांच राज्यसभा सांसदों की सहमति नहीं ली थी। ज्ञान भवन में आयोजित दो दिवसीय ट्रैवल और टूरिज्म फेयर दो हज़ार तेईस का समापन हो गया। इस मेले में देश के कई राज्यों से आए पर्यटन विशेषज्ञों ने अपनी बातें रखी। दो दिनों के इस मंथन में तय हुआ कि बिहार को आध्यात्मिक पर्यटन की राजधानी के दृष्टिकोण से विकसित किया जाएगा। समारोह के अंतिम सत्र में सूबे के कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत ने प्रतिभागियों को पुरस्कृत किया। समापन सत्र से पहले आध्यात्मिक पर्यटन की संभावनाएं, ध्यान, योग, स्वास्थ्य विषय पर परिचर्चा का आयोजन हुआ। हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है मोहम्मद फहीम, नुनू गोलू कुमार, रविशंकर, भान प्रकाश मौर्य, मोहम्मद सकीर हुसैन, धनंजय कुमार, नौसद अंसारी, प्रदीप कुमार, बाबूलाल मरांडी, जितेंद्र ठाकुर। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपका पसंदीदा खेल कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।